वहलो दोस्तों मैं नाम सुम्ह ट्रेटारे, आज मैं अपनी ऑल्टर की सर्विस कर्वाने जा रहा हूं इसकी पहली सर्विस होनी है कि 2000 किलो में पर होती है क्या सर्विस मं क्या होता है जा नहीं सब कुछ मैं आपको इस वीडियो मत डिखाने कोशिश कर रहूंगा क्योंकि मैं पक्का नहीं कह सकता वहां के जो है मानलो बहुत जादा नॉइस होने लगी या फिर महां पर कही बार जो है भजन चलने लगते हैं तो उसकी वज़े से मैं वीडियो नहीं बना पाया तो मैं यही कोशिच करऊं कि वीडियो बन जाया और मैं दिखा दूँगाना की पहली सर्विस में क्या होता की क्या वाकशे में टाटा की सर्विस खराब तीन साल हो यह नहीं बाकी कैसा मेरा experience रहेगा मैं आगे आपको वीडियो में बता दूँआ तो वीडियो को पूरा अंतक देखेगा क्योंकि इस चीज से आपको पता चल जाएगा कि वाके में टाटा की service खराब है यह नहीं तो चलिए चलते हैं टो मिलते हैं आप शोरूम पर तो फाइनले जो है मैं सर्वीसेंटर आ चुका हूं कि देखते हैं क्या रहता है क्या नहीं कि बाकी जो स्टेरिंग वाली जो प्रॉबलम है वह जो मैं आपको बता दूँआ जो कि स्टेरिग में जो छेद्ध और वह जो नेगेटिव और उनसे बात करता हूं चलिए जैसे भी रहता वीडियो बन पाती तो मैं वीडियो बना दूँगा बाकि जो है आपको जैसे अब योगा मैं अप्डेट कर दूँगा जो आप इसका जॉब काट खुल गया है कुछ तरीके साथ जो कि सर बताएंगे दीपक सर है यहां पर सर क्या कि होगा स्सर्विस में जनल चेकव होता है असे फिल्टर क्लीन और ट् chi माइलेज थोड़ा सा निदिरी क्या पता शायद अभी नई गाड़ी है सोजे से माइलेज का इशू आ रहा है और बाकि ऐसा कुछ है नहीं है बाकि अभी पता चल जाएगा कि टाटा की सर्विस कैसी है बहुत लोग कहते हैं टाटा सर्विस खराब है नहीं है तो यह चीज ज सब्सक्राइब करें अच्छे बाकि जब गाड़ी जो वाशिंग बजाती तो मैं आपको दिखाता हूं क्या रहेगा और जब यह सर्विस हो रही होगी ता मैं आपको जो है दिखाता हूं कि क्या रहता है पहले जो वाशिंग होईगी इसकी उसके बाद जो सर्विस का यह कि यह सब्सक्राइब कर दिखाता हूं बाकि ऐसे वीडियों काफी लेंदी हो जाएगी और दिखाने कोई वैसे तुगबे नहीं होता तो चलिए जब मैं यह जब गाड़ी वाश होती तब मैं आपको यह चीज टीजल के जो स्प्रे मारें इंजन कपार्टमेंट बें जो जो दूल मिट्टी हो सब कुछ जो है वो छुड़ जाए इसकी तो जो यह वाशिंग चल रही है बागी जो मैट बैट क्लीन हो रहे हैं जल्दी नमबर आगे आते के साथ ही मेरी गाड़ी होगी ऐसा नहीं मुझे वेट करना पड़ा आते के साथ ही गाड़ी लग गई थी सब्सक्राइब जाएगी तब मैं आपको दिखा दो कैसी जो है इसकी वाशिंग होई है लुक है पॉलिश लग चुकी है तो आप यह देख सकते हैं तो वाशिंग जो अच्छी करी गई है थोड़ा जो है पर कोई उससे कोई दिक्कत नहीं बाकि आप जैसे देख सकते हैं इसे कोई गंदी नहीं छोड़ लगी अगर आप मैं इधर सी साइड बात करूं जैसे मिट्टी लगी रहती है तो यह आप देख सकते हैं डेकी भी अच्छी तरीके से वाश करिए जड़ी कि टिवीख अब देख सब्सक्राइब करें बदो बात करें तो पीछे जो आई के यह अच्छी तरीके से जो है कर दिया आए साफ और बेट भी थोड़ी से गंगी थी यह पारकल से हैं तो इसे कुछ नहीं पर इहां भी ज़ोड़ा साफ कर दीं गई है तो डोर और भी जो अच्छी तरीके से साफ कर दीं जैसे आप देख सकते हैं यह भी जो है यहां भी जो है डैश बॉर्ट पर पालिश लगा दी है तो काम तो जो अच्छा किया गया है जैसा कि आप देख सब्सक्राइब जो भी है आपके सामने है वीडियो जो थोड़ी सी लेंदी होगी पर मैं आपको दिखाना ज़रूरी है यह चीज ये है बाकिला है कि इंझन कंपाट्मेंट की बात करों तो याँ भी जुँ लगा इस पर इच्ट में संफाई तो कुछ इस तरीके से तक यह वीजे साफ उतरा है इस तरीके कर यह एक कर दिगे हैं अब कर साफ ोड़ा पानी यह मत्ता हो साफेillमत मदियर 14 अच्छी तरीके से कड़ दी गई तो सर्विस पर जाती है कड़ी फिर मैं आपको दिखा तो कि सर्विस पर क्या क्या होता है बाकि जो पर हनवांची घूम रहे हैं जैवां निमांची तो चलिए अब बात करते हैं सर्विस के टाइम पर तो यह चेक अप जो हो गया है मिल ले ना कि अब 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 आपको थोड़ी सी आ रही होगी वर्क्शॉप तो वर्क्शॉप में जो आवाज आती है पर आप थोड़ा सा चीज का माइंड मत करिएगा अब कि मैं चाहता हूं जो एक्चल वह दिखा दूँ कि मैं चाहता है तो बाद में बता देता कि गाड़ी को साइड में खड़ी करें की यह हुआ हुआ मैं चाहता हुआ पता चलेगे टाटा की सर्विस है कैसी कर से अंदर भूइसे पार फिल्टर खुल रहा है इस प्रूटर जोए सफ फिल्टर जाता तो चलिए एर्फिल्टर खुल जाता है जब मैं बता तूँगी क्या कंडिशन भूशन से तो फिल्टर जो इस तरीगे करें लिए ज्यादा गंदा निकला इस पर जो है एएर मार के काम हो बागी जो सर और चीदे चेक करें बागी सर और कुछ निकल लिए के अंदर और यह पुलेंड आपका ओक्ट है लाइपर में पाइड लिया है अब वाइपर प्लेट जो भी है अधिक कि यह तो यह थी यह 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 बीट अब यह यह दो सब बस जो थोड़ा सा एवरेज का मेरे को लग रहा था बाकी सर कहा रहें कि थोड़ी जो चलती जाएगी यह तो एवरेज आ जाएगा इसका एक चीज मेरे को ध्यान नहीं इसमें रबड नहीं है ठीक है कि यह दोर बिटिंग चेक हो रही है मुझा सारे क्वालिटी चेक जो होते हैं वो सब देख रहे हैं सारी डोर रबड है इस वाली की नहीं है एक ना भी लागर करके फिस करां इस वाली की वाली डोर रबड नहीं तो यह सर लगा देंगे इसकी बागी फिल्टर आ गया बाई जो फिल्टर लगा रहा रहा है इसमें लुप लुप जी सब क्या एर फिल्टर चेक कर नहीं जरुआ थे एर फिल्टर चेक करा देना फिल्टर भी चेक होगा इसका तो फिल्टर लगने देते हैं फिर बताता हूं कि कि आगे का प्रोसेस रहता है इतने फिट होगा एर फिल्टर बाकि जो घर नीचे भी मैं आपको देखां देता हूं तो खराब नहीं कि एधर जिए नीचे से कोई गाड़ी ऐसे कोई लगी नहीं है खास कि अधिया जी दो लाइन होगा सब ठीक है ना अब फैस जो है उपड़ सी ये चलना है बाकी मैं आपको उपर का उपड़ेंट देखा तक उपर का कि अधिक्स हो गया है कि फिल्टर चेक हो गया वाशर का पानी चेक हो गया यहां पर पूलेंड भी चैक हो गया ब्रेक फीड भी जो है हो गया इंजन ऑइल भी जो है चैक कर लिया तो यह सब आपको जो हो गया जो में जर चैकते यह सबक्राइब खूची है बागी जो मेरी कंप्लेंड है वह अभी रह रहा हो इसकी मैं अभी बात करता हूं जैसे भी मेरा आगे में वह चीज़ा बता दूमाँ आपको चैकेक हो गया रबड भी जो है लग गये इसकी कि यह लगे रबड़ भी इसकी वाग्यों स्टेरिंग का इश्व और वाला इश्व जो मैं दिखाता हूं यह इश्व मैंना भी देखाए जो है यह कहरें सारी और टोस में बट यह इश्व तो है जैसे कि आप यह देख सकते हैं तो अब डीपली दिखाऊं तो उसमें गैप ह है यह देख रहे हैं इस चीज में अभी चेक कराता हूं इस पापी चेक होईंगे इसके क्या नहीं नहीं वह अगली सर्विस में अब को कंप्लेंट आइव ने मिसिंग तो नहीं है चलिए वाकी अब जो है साही हो गई है न सर्विस की तो जो होनी थी बजो कंप्लेंट है वो रह गई है यह आ गये हैं इन्हों नहीं गाडी देलवाई थी यह अगर आपको जो नई गाड़ी लेनी यह टाटा की कोई सी तो शार सबसे कॉंटेक्ट कर ले ना डिस्क्रिप्शिन में नमर दाल दुआ इनका यही मुझे जहां से मैं फसाते हैं बढ़ें तो श्री स्टेरिंग्-वाले इश्यू मैं देखी आया हूं यह जो स्टेरिंग्-श्यू है वह कुछ और अभी नए गाडी में भी देखा उसमें भी यह है तो यह कुछ नहीं है यहां से जो इस अर्बादेंगे क्या होता है यह लोग अज़िए लूग खूलना प तो यह कुछ मना इशू नहीं यह कंपणियों दे रहा है बागी चेक करें कि हैडलर लेवल जो है इसका सईया या नहीं है अधिक है और बाकी जो मैं एक और प्रॉब्लम आपको बतारता हूं कि वो चुके वो सारी गाड़ियों तो यह पिटन फिनिश का जो है टार्टा की गाड़ियों में है कि यह चीज जो है लिए जिसारी गाड़ियों में भाहर देखके भी आया अब यह सकैन हो करेंगे यह की है क्या कॉस्ड आती है सब कुछ मैं आपको वीडियो के eandowee बता दो कैसी रही सर्विस कैसी मुझे लगी सब कुछ में आपको वीडियो के बता दू तो यहां जो चाहिए गाड़ी के स्कैन हो गई........ कोई भी जो फॉल कोड नहीं निकला सटाइब तो गाड़ी जो है बिल्कुल ओक्त है तो यहां भी जो अच्छी तरीके से गाड़ी कुछ चैक कर गया बाकि बास AC विल्टर रह गया है इसी विल्टर वास करा रहा हूं कि अभी तक AC चला नहीं है क्या गंदा होगा फिर भी मैं जो चेक करवा रहा हूं अब जो को शॉट करना चारहा हूं जाधा बड़ी कंदा नहीं चाहता है क्योंकि में इन पार्ट में आपको दिखा रहा हूं कि वीडियो लेंदी करने आके तो फिर एक गंटे की वीडियो बनेगी बाकि जो साउंड चला यहां पे बज़न बज रहे हैं तो उसके वज़से खुल गया है और बिल्कुत साफ निकला वह मैंने ऐसी खुला आया तो मेरे को पता तो साफ निकल था बट फिर भी ऐसा वैम के लिए मैंने करवा दिखवा लिया या भी एसी एक दो बार ही चला है इसका ज्यादा चला भी नहीं है बाकि सर्विस हो चुकी है स्कैनिंग हो जाई है जो इस्टा वह सारी ऑल्टो के अंदर है वह कोई इस्टो नहीं है वह बहुत नहीं में है तो यह फिट इन फिनिश की इस्टो आ उसमें जो मैं भी कुछ निकर पाँगो जो सरविस सेंटर लिए बी कुछ नहीं कर पाएंगे बाकि और कोभी प्लावड़म नहीं ह अब जो सीधे मिलते हैं इसके गेट पास के टाइम पर जब जो सारी चीज मेरे से साइंद माइन होएंगे कि क्या कॉस्ट लगी है पहले सर्विस क्या कॉस्ट आई है क्या नहीं है जो भी होगा मैं आपको जो अभी बता दूंगा वीडियो के एंड में तो यह तरह सर्विस क पूरी तरीके से हो गई है यह गेट पास का है जो कि एगा अब इसके अंदर क्या मेरे को देना पड़ेगा सर यह गेट पर जेना होगा बिल आपका जीरो का है फस्ट सर्विस में कुछ नहीं है तो पासरे मेरे को कुछ निदेना पड़ा जिनना इस सैकंड अच्छ यह ठी सब्सक्राइब करेंगे यह अपना नाम मोबाइल नमबर यहां पर अपना नाम मोबाइल नमबर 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 नम जो मैं अब दाल देता हूं तो फाइनली यह हो गया सब कुछ होगा कोई चार्ड नहीं लगा अगर मैं सर्विस के बाद करूं तो मैं दस में से सब्सक्राइब करेंगे जब मेजर सर्विस होगी और चेंज ब्रेक शूर साफ या फिर चेंज होगे उस चीज़ में पता जाएगा बागी सर्विस में बिल्कु सैटिस्वाए हूं तीन घंटे के अंदर मैं देंको गाड़ी दे दिया और हर चीज़ चेक करी और फिल्टर और सब कुछ जो है चेक अप होते हैं बाकी गाड़ी का स्केंवें सब तो यह ती मेरी टाटा ओल्ट्रोस की फस्ट सर्विस अगर वीडियो अच्छे लगए तो वीडियो को लाइक की जगा चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा